अभी मैं एक उदाहरण के तौर पर बताता हूँ। मेरे पास 450 लड्डू हैं और मुझे नौ बच्चों में उन्हें समान रूप में बांटना है। हर एक बच्चे को कितने लड्डू मिलेंगे? 450 भाग नौ। यह विभाजक कौन सा है? नौ है। विभाज्य 450। विभाजन में समान बंटवारा रहता है। हम जब जब विभाजन करते हैं, माँ जब हमें टॉफी तथा लिमलेट की गोलियाँ बांटती हैं तथा पाठशाला में सैर के वक्त हमारे शिक्षक जी हमें जब लड्डू बांटते हैं, तब 500 लड्डू है और 50 लड़कियाँ हैं, तो कैसे बांटेंगे? हर एक लड़की को समान लड्डू देने हैं, तो क्या करेंगे? 500 को 50 से भागेंगे, हर एक लड़की को 10 लड्डू मिलेंगे। हमारे माली भैया भी एक बार बैंगन के 35 पौधे लेकर आए। उन्हें वे पौधे पाँच कतारों में समान रूप में लगाने हैं। एक कतार में कितने पौधे होंगे? 35 भाग पाँच बराबर सात पौधे। हम विभाजन में नंबर सात को कहेंगे। ये भागफल है, भागफल उत्तर है। सात पौधे एक कतार में। मेरे पास चौरासी सीपियाँ हैं, उन्हें सात व्यक्तियों में समान रूप में बांटना है। हर एक को कितनी सीपियाँ मिलेंगी? चौरासी भाग सात बराबर बारह सीपियाँ। हर एक व्यक्ति को बारह सीपियाँ मिलेंगी। और एक उदाहरण लेते हैं। हम गृह निर्माण की जगह पर जब जाते हैं तब सीमेंट की बोरियाँ और ट्रक देखते हैं। मजदूर ट्रक से बोरियाँ निकालते हैं, है ना? चलो इससे हम उदाहरण बनाते हैं। गृह निर्माण के लिए 1500 बोरियाँ लगने वाली है। एक फेरे में 250 बोरियाँ ला सकते हैं। तो 1500 बोरियों के लिए ट्रक को कितने फेरे लगाने पड़ेंगे? आसान है, 1500 भाग 250, छह फेरे। ट्रक को छह फेरे लगाने पड़ेंगे। ठीक है, लेकिन ये उदाहरण यहाँ खत्म नहीं होता।
ट्रक ड्राइवर एक फेरे का पाँच सौ रुपये लेता है तो उस ट्रक ड्राइवर को कितने रुपए देने पड़ेंगे? ठहरो, मुझे थोड़ा विचार करने दो। एक फेरे के पाँच सौ रुपये, छह फेरे छह फेरे के कितने? पाँच सौ गुना छह बराबर तीन हज़ार रुपये देने पड़ेंगे। हमें यहाँ गुणन करना पड़ेगा। हमें व्यवहार में गुणन और विभाजन का बहुत उपयोग होता है। बैंक में खजीनदार सौ रुपये, दो सौ रुपये, पाँच सौ रुपये के नोट गिनते हैं। कितने रुपए जमा हुए इसका हिसाब करते हैं। उन्हें गुणन का उपयोग होता है। ये देखिए, मेरे पास पाँच सौ रुपये बंदे हैं। इसके अलावा मुझे छुट्टे रुपए चाहिए। अगर मुझे सभी सौ रुपए के नोट होंगे तो कितने मिलेंगे? अगर सभी पचास रुपए के नोट होंगे तो कितने मिलेंगे? सभी बीस रुपए के नोट होंगे तो कितने मिलेंगे? और अगर सब दस रुपए के नोट होंगे तो कितने मिलेंगे? सभी पाँच रुपए के अगर सिक्के होंगे तो कितने सिक्के मिलेंगे? यहाँ गुणन नहीं, विभाजन करना पड़ेगा। हाँ पाँच सौ भाग सौ बराबर पाँच नोट, पाँच सौ भाग पचास बराबर दस नोट, पाँच सौ भाग बीस बराबर पच्चीस नोट, पाँच सौ भाग दस बराबर पचास नोट, पाँच सौ भाग पाँच सिक्के बराबर सौ सिक्के, पाँच सौ भाग दो सिक्के बराबर दो सौ पचास सिक्के, पाँच सौ भाग एक सिक्का बराबर पाँच सौ सिक्के। है ना मज़े की बात? और एक मज़ा बताता हूँ। एक बार पिताजी और हमारे पड़ोस वाले चाचा जी ने सौ क्विंटल यानी एक बोरी चावल लाए। हमारे मंजिल पर भी दो चाचा थे, उनको भी वो चावल दिए। सभी लोगों ने एक तरह के चावल खरीदे तो हर एक व्यक्ति ने कितने रुपयों के चावल खरीदे? एक बोरी चावल को चार हज़ार सात सौ पचास रुपये लगे और घर लाने के लिए एक सौ पचास रुपये लगे। तो चावल की कीमत कुल मिलाकर चार हज़ार नौ सौ रुपये हुई। तो एक किलो की कीमत कितनी हुई? चार हज़ार नौ सौ भाग सौ तो एक किलो की कीमत। चार हज़ार नौ सौ बटा सौ बराबर उनचास रुपये। उनचास रुपये है एक किलो चावल की कीमत। हर एक ने सौ बटा चार किलो यानी पच्चीस पच्चीस किलो की कीमत हर एक ने दी। तो पच्चीस गुना उनचास बराबर एक हज़ार दो सौ पच्चीस रुपये हर एक ने दिए। हमने क्या सीखा? गुणन और विभाजन का हम हमेशा हमारे दैनंदिन जीवन में उपयोजन करते हैं। विभाजन यानी हर वक्त एक ही संख्या की बार बार घटाई। विभाजन करते समय हम सबका समान बंटवारा करते हैं। स्वाध्याय।
एक बक्से में पिचासी साबुन की टिकियाँ हैं तो 348 साबुन की टिकियाँ रखने के लिए कितने बक्से लगेंगे? एक सवारी में 350 ईंटें हैं, कुल मिलाकर सारी ईंटों का वज़न 700 किलो है तो एक ईंट का वज़न कितना होगा?